छतरपुर कलेक्टर इन दिनों फैसला ऑन द स्पॉट कर रहे हैं। अपनी जन चौपाल को लेकर खासे चर्चे में है। जिले के नौगाम ब्लॉक के बाद अब उन्होंने लवकुश नगर अनुविभाग के बरहा और चुरियारी गांव में चौपाल लगाकर न सिर्फ मौके पर समस्याओं का निराकरण करवाया, बल्कि एक बुजुर्ग को पटवारी को दिए रिश्वत के पैसे भी वापस दिलवाए। दरअसल बरहा गांव में कलेक्टर शीलेंद्र सिंह चौपाल लगाकर ग्रामीणों की समस्याएं सुन रहे थे। तभी बुद्ध किसान राम कुमार निवासी बरहा ने बताया कि पटवारी ने उनके खेत को नापने चार हजार रुपए लिए हैं। कलेक्टर शीलेंद्र सिंह ने तत्काल मौके पर बुजुर्ग किसान को न सिर्फ उसके पैसे वापस दिलवाए, बल्कि पटवारी को हिदायत देते हुए बुजुर्ग का काम करने के निर्देश दिए।
बरहा गांव पटवारी को चार हजार रुपया दिए खेत नपवाने के लिए और पटवारी साहब ने कलेक्टर साहब ने पैसे वापस करवाया। धन्यवाद।
इसके अलावा बरहा के कैंसर पीड़ित महेंद्र सिंह, जिनका लंबे समय से प्रयास के बाद भी किसान क्रेडिट कार्ड नहीं बन पाया था, मौके पर ही समिति प्रबंधक ने हितग्राही महेंद्र का केसीसी बनवाया। कलेक्टर ने सूचना के उपरांत भी उपस्थित न होने पर ग्राम सेवक आशाराम रैकवार को निलंबित कर दिया। वहीं चुरियारी गांव में एएनएम के सेंटर में न रहने पर उन्हें जमकर फटकार लगाई। कलेक्टर ने जनता के सामने ही अधिकारी कर्मचारियों को सख्त लहजे में निर्देश दिए कि ग्रामीण जनों की रोजमर्रा के कार्य से संबंधित दिक्कतों का समय सीमा पर निराकरण करें, साथ ही मुख्यालय पर रहकर कार्य संपादित करें। लापरवाही बरतने पर संबंधित के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी।
श्रीमान जी, हम इन कलेक्टर साहब से बिल्कुल संतुष्ट है, सौ में सौ परसेंट संतुष्ट है, क्योंकि उन्होंने मेरा तत्काल में हैंड टू हैंड उन्होंने मेरा कार्ड बनवाया। मैं तो कहता हूँ ऐसे अधिकारी को मेरी भी उम्र लग जाए आधे से ज़्यादा। लुका छुपाओ नहीं, उन्होंने सबके सामने पचास आदमी के सामने मेरा कार्ड बनवाया और उन्होंने हर व्यक्ति को इस चीज़ का लाभ देने के लिए कहा और होगा, क्योंकि ऐसे आदमी बहुत कम आते हैं, अच्छे लोग।
कलेक्टर की इस कार्यप्रणाली से जहां जमीनी लापरवाही कर्मचारियों में हड़कंप का माहौल है, वहीं जनता अपने जिले के मुखिया के इस काम से बेहद खुश नजर आ रही है। INBCN NEWS के लिए छतरपुर एमपी से राजेंद्र सिंह की रिपोर्ट।